आज हम आपको बोल्टे डिवाइडर के बारे में बताएंगे कि ये क्या होता है इसका कैलकुलेशन कैसे होता है फिटकल भी हम करके दिखाएंगे आपको कितने टाइप्स के होते हैं और इनका यूज क्या है कहां कहां ये प्रयोग होते हैं बोल्टे डिवाइडर ऐसा सरकेट होता है जिसमें अगर इन्पुट में हम ज्यादा बोल्टे दें तो आउट्पुट में हमें थोड़ा बोल्टे बिलता है यहां पे एक हमने बहुत ही सिंपिल सरकेट दिखाया है बोल्टे डिवाइडर का जो दो रजिस्टर से बना है एक रिष्टर है R1, एक रिष्टर है R2, V I क्या है input voltage, यह ACV हो सकता है, DC भी हो सकता है, यहाँ पर और V 0 क्या है output voltage, तो हमने V I दिया, तो हमें V 0 मिला, तो जो output voltage मिलता है, वो बराबर होता है, V I multiply R1 by R2 plus R1 यहाँ R1 क्या है, नीचे वाला resistance, जो नीचे वाला resistance है, वो यहाँ उपर आता है और नीचे यह total resistance आता है, R2 plus R1 तो यह voltage, हमेंशा input voltage से कम होगा अब हम आपको इस formula का calculation दिखाते हैं यह ohmsla का formula है V बराबर होता है, current गुणा resistance अब यहाँ पर voltage है, V I यह बराबर होगा current मान दिखे में current I बह रही है तो I गुणा total circuit का resistance जो है R2 plus R1 यह series में connect है ना दोनो resistance तो R2 plus R1 हो गया इस formula से हमें current मिल जाएगी यह देखिए, I बराबर हो गया V I यह R2 plus R1 नीचे चला जाएगा तो I बराबर हो गया V I by R2 plus R1 अब हम यह formula यहाँ apply करते हैं यह output voltage है V 0 तो V 0 बराबर हो गया इस resistance में जो current बह रही है I यह current पूरे में वो ही है गुणा यह resistance R1 तो V 0 बराबर हो गया I into R1 अब इस I की जगा यह value हम रख देते हैं तो क्या आएगा बराबर हो गया V output voltage इस I की जगा हमने यह रख दिया तो यह आगया V I by R2 plus R1 into R1 इसी को इस तरह लिख सकते हैं यह V I, यह V I है यह R1, यह R1 है और यह R2 plus R1 यह R2 plus R1 है यह उपर resistance कौन सा है यह वाला और नीचे कौन सा है दोनों मिलाकर और यह है input voltage यह जो output voltage है input voltage से हमेशा काम होता है क्योंकि यह R1 कम है और यहाँ पे ज़्यादा है तो हमें फार्मूला मिल गया V output voltage बराबर V input voltage into R1 by R2 plus R1 यहाँ पे मैंने circuit assemble किया है यह DC supply है spine का voltage VI है यह resistor R2 है यह resistor R1 है spine का voltage V0 होगा और इसका इसा connection भी हमने किया नहीं है देखिए अलग है पहले हम R1 और R2 की value नापेंगे और आपके लिखेंगे कितनी है यह तो देखिए R1 कितना है 117 Ohm तो हमने लिखिया 117 Ohm ठीक है अब R2 की value नापेंगे 1065 Ohm 1065 Ohm अब हम इसको connect करतेंगे यह connection हमने कर दिया पहले scale resistance पे था अब scale DC voltage पे है तो हम input voltage भी आई नापते हैं कितना है 9.13 volt तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे 9.13 ओके अब हम output voltage नापते हैं कितना है यहाँ पर 0.9 volt तो यहाँ लिख लेते हैं 0.9 volt ठीक है अब हम calculation से calculate करेंगे तो यह जो हमने major किया भी output वो सही आना चाहिए फार्मूले से है ना अब voltage divider की output voltage हमने यह निकाला था प्रेटकल से अब फार्मूले से निकालते हैं यह फार्मूला है ना इसमें सब की value रख देते हैं देखें वी आई कितना था 9.13 volt R1 कितना था 117 ohm R2 कितना था 1065 ohm प्लस R1 117 अगर इसको आप calculate करें calculator से तो 0.9 volt आ जाएगा यह हमसी आ गया 0.9 volt लेकिन जाब आप करेंगे तो शायद ना आए क्योंकि इसके लिए आपको multimeter बढ़िहा वाला चाहिए जो सस्ते multimeter होते हैं उनमें इतनी accuracy नहीं होती है हमारे multimeter से अच्छी value आई है इसलिए match कर रहा है तो थोड़ा सा error आए तो कोई चिंता की बात नहीं है अब ही हमने जो voltage divider बनाया उसमें दो register यूज किये थे जैसे कि यहाँ पर है यह एक type का है अब ही हमने दिखाया आपको कि resistance की जो value है बहुत R आती है क्योंकि resistance में tolerance होती है इसका मतलब जो output voltage है वो आपको correct नहीं मिलेगा क्योंकि R की value पता नहीं होती थोड़ा सा 1%, 2%, 3% error होती है अगर accurate चाहिए तो उसमें potentiometer यूज करते हैं तो potentiometer में जब ये वाड़ी नाप उपर नीचे करेंगे तो नीचे का register और उपर का register दोनों की value change होगी तो accurate output ला सकते हैं जो हमें चाहिए ये calibration में बहुत यूज होता है तीसरा है कि register की जगा दो capacitor यूज करते हैं उसको बोलते हैं capacitor voltage divider हमने एक video भी बनाया है इसपर फिर है कि voltage division हम inductor से कर सकते हैं उसके बाद एक R और एक C ले सकते हैं और यहां पर अमने दिखाया है कि यहां भी R C लगा है यहां भी R C लगा है इसमें R भी हैं और C भी हैं तो कहां कैसा application है उस हिसाफ से voltage divider यूज करते हैं आपके electronic circuit में अजितर ऐसा या ऐसा मिलेगा इसका application अभी हम आपको बताएंगे अब voltage divider के applications क्या हैं एक तो voltage difference की तरह यूज करते हैं हमें 2 volt चाहिए, 3 volt चाहिए, 4 volt चाहिए उस हिसाफ से हम register select करके voltage divider बना लेते हैं अब calibration में कैसे use होता है जिसके यहाँ पे फिर हमने voltage divider बनाया है यह donor resistance equal हैं अगर आप 10 volt दें तो आदा बोल्टियां 5 volt आना चाहिए मगर ऐसा होता नहीं क्योंकि register की value थोड़ा change रहती है tolerance होती है तो हम क्या करते हैं एक potential divider लगा देते हैं या potential emitter तो जब इसको slide करते हैं तो यहाँ और यहाँ resistance की value change हो जाती है और reject value 5 volt आ जाती है जो या जो भी हमें चाहिए इसको calibration में बहुत यूज करते हैं जो multimeter होते हैं कुछ जिनों काम करने के बाद उसकी reading गलत आने लगती है तो उनको calibrate कराना पड़ता है जो सस्ते multimeter हैं उनमें यह provision नहीं होता लिकिन जो अच्छे वाले हैं जैसा कि मेरे वाला था उसमें अंदर potentiometer या कोई और तरीका लगा होगा उसको calibrate करवाते हैं company में हर 6 मैंने या साल में आप tuning भी कह सकते हैं कि correct reading दे ठीक है अब sensor में कैसे use होता है देखे यह sensor है और यह एक register है यह दोनों मिलके voltage divider बना रहे हैं और यहां पर output voltage है मान लिजे कोई temperature sensor है तो उसमें temperature के इसाफ से sensor के resistance की value change होती रहती है तो जैसे से resistance की value change होगी यहां पर output voltage change आएगा तो हमें पता चल जाएगा कि temperature कितना है तो यहां पर भी voltage divider का concept काम करता है अब voltage divider का use high voltage measurement भी है मान लिजे दस किलो बोल्ट आपको measure करना है तो दस किलो बोल्ट को तो दे नहीं सकते तो यहां voltage divider लगा देते हैं जिसमें RC दोनों होते हैं और calibration भी होता है तो यहां पर दस किलो बोल्ट दीजे तो यहां पर दस बोल्ट मिल जाएगा जो कि CR में सीधा चला जाएगा जीए मेरे पास फ्राब है वो 10 is to 1 के ratio की है मतलब अगर यहां पर हम 100 बोल्ट दें तो यहां पर 10 बोल्ट मिलता है इसको हम CR से connect कर सकते हैं तो यह जो RC हैं इसके अंदर यहां पर अंदर लगे हुए हैं यह high voltage फ्राब और इसका concept एक ही जैसा है जब यह circuit फ्राब में होता है तो इसको बोलते हैं high voltage फ्राब कभी-कभी क्या होता है कि फ्राब में यह नहीं होता अलक्षे होता है voltage divider और उसके बाद फ्राब लगी होती है ठीक है अब signal अच्विनेटर में यूज मालिजे किसे लक्टानिक एक्विप्मेट में कोई signal आ रहा है वो strong है तो voltage divider के मजब से उसको वीग कर देते हैं क्योंकि हमें strong signal नहीं चाहिए तो वहां पर फ्राब इसका फ्रेयोग होता है अब logic level shifting इसमें क्या होता है मालिजे 5 वोल्ड लॉजिक से 12 वोल्ड की लोजिक लेनी है तो यह 5 वोल्ड का TTL है और पुट 5 आएगा या 5 से थोड़ा कम आएगा यहाँ पर हमने एक कंपरेटर लगा दिया यहाँ मैंने voltage कंपरेटर भी लखा हुआ है दो वोल्ड का और फिर यहाँ पर जब यह सिगनल दो वोल्ड से जादा होगा तो पूरा ही 12 वोल्ड आ जाएगा अगर कम है तो 0 वोल्ड आ जाएगा तो logic level shift हो गई यहाँ 5 और 0 वोल्ड थी यहाँ पर 12 और 0 वोल्ड हो गई अब transistor pricing इसमें भी देखिए voltage divider है base का voltage decide करने के लिए voltage divider बना है उसमें उपर वाला resistance यह है यह supply यह है DC और नीचे वाला resistor यह यह और डाइवोड राप तीनों मिलके decide करते हैं तो इस spine का voltage एक, दो, तीन, चार चारों component के हिसाब से आएगा और output voltage यहाँ पर आपको यहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा कहीं भी ले सकते हैं इसलिए मैंने connection दिखाया नहीं है और यह input voltage है ऐसा circuit जो electronic नीचे रहा उन्होंने बहुत साथ देखा होगा voltage comparator वह अभी हमने आपको explain किया था logic level shifting में और वह जोगे voltage comparator यूज होते हैं इसका आपने पूरा एक video बनाया है अब आप यहीं समाप्त करते हैं जाए हिंद जाए हिंद